नमस्कार and welcome to TechAffairs. मेरा नाम है सूरज। नाउ आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे अभी रिसेंटली महाराष्ट्र के Nagpur के Katol क्षेत्र में meteorite की बौछार हुई है, उल्का पिंडों की बौछार हुई है। तो ये जो उल्का पिंड है इन्हें कलेक्ट किया गया है और इन पर study की जा रही है और इससे हमें ये पता चलेगा जो हमारे अर्थ की फॉर्मेशन हुई है ये कैसे हुई है, और भी काफ़ी सारे मतलब इससे क्लू हमें मिलेंगे अर्थ के फॉर्मेशन के बारे में। डिस्कस करते हैं इसके बारे में ये क्या है, किस तरीके का meteorite है, कब इसे डिस्कवर किया गया था, और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सो, आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर आप एक आर्टिकल देख सकते हैं इंडियन एक्सप्रेस का, how an Indian meteorite help study earth formation. अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको सभी lectures की पीडीएफ मिल जाएगी। ऑल्सो आप मुझसे जुड़ सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पेज पर, जहाँ पर आपको इसी तरीके की डेली बेसिस पर science एंड टेक की अपडेट तो मिलती ही रहती है, और आप अपने डाउट भी मुझसे वहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। सो, आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है, अटेम्प्ट करिए इस क्वेश्चन को, इसका आंसर मैं आपको दूंगा इस वीडियो के एंड में। क्वेश्चन ये है कि what is India's rank in the recently released global food security index 2021, यानी हाल ही में अभी जो ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स 2021 जारी किया गया है, इसमें भारत की रैंक क्या है। चार ऑप्शन आपके पास हैं, पहला 98, दूसरा 71, तीसरा 55 और चौथा 110। राइट आंसर आप अपना कमेंट करके बताइए। सो, अब हम बात कर लेते हैं न्यूज़ के बारे में कि क्या इसके बारे में अभी न्यूज़ रिसेंटली आई है। तो अभी रिसेंटली कुछ शोधकर्ताओं ने महाराष्ट्र के Katol से प्राप्त एक उल्का पिंड का अध्ययन किया है जो वर्ष 2012 की उल्का बौछार से संबंधित था। उल्का पिंड जो होते हैं बेसिकली स्पेस में भ्रमण कर रहे धूमकेतु या एस्ट्रॉयड के मलबे का एक ठोस हिस्सा होते हैं जो स्पेस में किसी ग्रह या चंद्रमा की सतह पर उनके वायुमंडल के प्रवेश के माध्यम से एंटर करते हैं। तो इनके बारे में अगर मैं आपको थोड़ा सा और बताऊं तो प्रारंभिक अध्ययन से पता चला है कि ये जो उल्का पिंड है मुख्य रूप से olivine, जो एक जैतून हरा रंग के खनिज से बना था। पृथ्वी के ऊपरी mantle में olivine पाए जाते हैं और बाहर पृथ्वी की जो बाहरी क्रस्ट है उसके बाद mantle और उसके बाद आंतरिक कोर आती है। ऐसे जो है पृथ्वी का फॉर्मेशन होता है। और ऐसा माना जाता है कि अगर लगभग 410 किलोमीटर तक पृथ्वी में ड्रिल किया जाए तो ऊपरी mantle तक इसमें पहुंचा जा सकता है। हालांकि इन उल्कापिंडों के टुकड़ों की संरचना का अध्ययन करके शोधकर्ताओं ने पृथ्वी के निचले mantle में इस प्रकार के खनिजों के मौजूद होने की संभावना व्यक्त की है जो लगभग 660 किलोमीटर तक गहरा हो सकता है। सो, अब हम बात कर लेते हैं इसके कंस्ट्रक्शन की, ब्रिजमेनाइट, ब्रिजमेनाइट के जो कंस्ट्रक्शन है इसके बारे में। ये है क्या, इसके बारे में आपको वही बताता हूँ डिटेल में। विभिन्न कंप्यूटेशनल और प्रायोगिक अध्ययनों से यह पता चला है कि पृथ्वी के आंतरिक हिस्से का लगभग 80% हिस्सा ब्रिजमेनाइट से बना है। इस उल्कापिंड के नमूने का अध्ययन करके वैज्ञानिक यह समझ सकते हैं कि हमारी पृथ्वी के निर्माण के अंतिम चरणों के दौरान ब्रिजमेनाइट कैसे क्रिस्टलीकृत हुआ था। और ब्रिजमेनाइट एक मैग्नीशियम सिलिकेट खनिज है, यानी M G S I O three, पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है।
और साथ ही खनिज का नाम 2014 में प्रोफेसर पर्सी डब्ल्यू ब्रिजमैन के नाम पर रखा गया था, जिसे भौतिकी में 1946 का नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। जैसा कि Katol उल्का पिंड के नमूने का ब्रिजमैनाइट पृथ्वी पर मौजूद ब्रिजमैनाइट के साथ निकटता निकटता से संबंध भी है। सो, बात करते हैं इसके बारे में, ये जो ब्रिजमैनाइट है और Meteorite ऑन अर्थ, इन दोनों के बारे में। तो उल्कापिंड में ब्रिजमैनाइट शॉक इवेंट से उत्पन्न लगभग 23 से 25 गीगापिक्सल के दबाव में यह पाया गया था। हमारी पृथ्वी के आंतरिक भाग में उच्च तापमान और दबाव अरबों वर्षों में बदल गया है, जिससे विभिन्न खनिजों के क्रिस्टलीकरण पिघलने वर्तमान स्थिति तक पहुंचने से पहले ही उनका पिघलना शुरू हो गया है। सो, अब हम बात कर लेते हैं इसकी इंपॉर्टेंस की। हमारे लिए इसकी क्या रिलेवेंस है इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो उल्कापिंड का अध्ययन हमें इस बारे में और अधिक जानकारी दे सकता है कि हमारी पृथ्वी मैग्मा महासागर से चट्टानी ग्रह तक कैसे विकसित हुई और शोधकर्ता पृथ्वी के गठन के बारे में अधिक जानकारी का पता लगा सकते हैं। तो पृथ्वी की परतों का निर्माण कैसे और कब हुआ, इसका गहन विचार प्राप्त करने के लिए इन खनिजों का अध्ययन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैज्ञानिक यह भी डिकोड कर सकते हैं कि हमारी पृथ्वी के निर्माण के अंतिम चरणों के दौरान ब्रिजमैनाइट कैसे क्रिस्टलीकृत हुआ है। और अब हम बात कर लेते हैं फॉर्मेशन ऑफ इनर प्लैनेट्स की। तो आंतरिक ग्रह या स्थलीय ग्रह या जिसे चट्टानी ग्रह जैसे बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल का निर्माण अभिवृद्धि या चट्टानी टुकड़ों के साथ एक साथ आने तथा रेडियोधर्मी तत्वों या गुरुत्वाकर्षण बलों के कारण बढ़े हुए दबाव और उच्च तापमान की वजह से होता है। तत्वों के क्रिस्टलीकृत और स्थिर होने से पहले पृथ्वी मैग्मा का एक महासागर थी। उसके बाद कोर, मेंटल एवं क्रिस्ट जैसी विभिन्न परतों का निर्माण हुआ। इसके साथ ही ग्रहों के संरचना निर्माण की प्रक्रिया के दौरान लोहे जैसे भारी तत्व कोर में चले गए, जबकि हल्के सिलिकेट मेंटल में रह गए। सो, वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पर, जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था कि जो अभी recently global food security index जारी किया गया है, इसमें भारत की क्या रैंक है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन है बी। भारत की इसमें जो रैंक है वो 71 है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर आयरलैंड को फर्स्ट रैंक मिली हुई है और भारत की अगर रैंक की बात करूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं भारत की रैंक जो है 71 है, जबकि पाकिस्तान की 75 और बांग्लादेश की जो है वो 84 है। सो, अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगर आप आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं मेरे सोशल मीडिया हैंडल पर तो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं मेरे सोशल मीडिया हैंडल पर, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this.